दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हाल फिलहाल में टेलीकॉम सेक्टर की ये कंपनी भारती एयरटेल, इस स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन एक न्यूज़ के बाद में स्टॉक के अंदर एक तेज़ी का माहौल हमें देखने को मिला। तो देखिए, 5G की शुरुआत हो चुकी है, तेरह बड़े सिटीज़ इस तरीके के दिखाई दे रहे हैं इंडिया के अंदर, जिनमें सबसे पहले 5G का ट्रायल होना है। तो यहाँ पे 5G की शुरुआत होती हुई नजर आएगी, तो कहीं ना कहीं इस कंपनी के अंदर एक तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। तो आज के दिन जो लेटेस्ट अपडेट हमें भारती एयरटेल के अंदर देखने को मिल रही है वो ये है कि टीसीएस के साथ में ये मिलकर अल्ट्रा फास्ट और लो लेटेंसी 5G network पर यहाँ पे जो न्यूरल मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशन सूट है उसके मामले में यहाँ पे जो इन्होंने परीक्षण किया है वो सफल बताया जा रहा है। तो ओवरऑल इम्पैक्ट अब एयरटेल के हिसाब से यहाँ पे पॉजिटिव हो चुका है कि जो सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं, परीक्षण जितने भी देखने को मिल रहे हैं, अगर वो सारे हमें यहाँ पे सफल होते हुए नजर आते हैं तो बहुत जल्द जो है भारती एयरटेल हम लोग को यहाँ पे 5G provide कराते हुए नजर आएगी। देखिए, शेयर प्राइस की बात करते हैं तो कल स्टॉक के अंदर कुछ अच्छे खासे लेवल देखने को मिले थे, लेकिन लास्ट टाइम बाजार के अंदर हलचल देखने को मिली। आपको बताना चाहूँगा कि पिछले एक महीने की जो एक्टिविटी स्टॉक के अंदर दिखाई दे रही है वो ओवरऑल गिरावट की ही है। तो अच्छे खासे लेवल देखने को मिले थे, सात सौ पचास रुपये के आसपास ये स्टॉक चला गया था, लेकिन अच्छी खासी गिरावट के बाद में एक स्टेबिलिटी इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से बेहतरीन कंपनी इस समय दिखाई दे रही है और जो प्रमुख इवेंट निकल कर आ रहा है फाइव जी, तो अब धीरे धीरे करके ये कदम वहाँ पे बढ़ाते हुए नजर आ रही है। तो मजबूती देखने को मिलेगी, पेशेंस बनाकर रखिएगा। काफ़ी सारे निवेशकों ने ऊपर के लेवल पे माल उठाया हुआ है, तो इस स्टॉक के अंदर वापस से आपको तेजी देखने को मिलेगी। तो नॉर्मल सी बात है, आपका पैसा भी रिकवर होता हुआ नजर आएगा और नया पैसा भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो देखिए, अब खरीदारी करते वक्त क्या करना है कि करंट लेवल पे खरीदारी करें या ना करें। तो छः सौ उनासी रुपये के आसपास इस समय स्टॉक कारोबार कर रहा है, तो करंट लेवल पे कुछ खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको गिरावट के लेवल पहले से ही डिसाइड करके चलने चाहिए कि स्टॉक के अंदर अगर नीचे के लेवल देखने को मिलते हैं तो इतना पैसा जरूर होना चाहिए कि आप इसके अंदर क्वांटिटी ऐड कर सकें। दोस्तों, हाल फिलहाल में चाहे किसी भी तरीके के लेवल आपको इस समय भारती एयरटेल के अंदर देखने को मिल रहे हैं, लेकिन अगर फोरकास्ट की बात करते हैं दिसंबर 2022 तक, तो अच्छी खासी तेजी आपको शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। यहाँ पे तीन रेंज निकल कर आ रही है, हाई रेंज, मीडियम रेंज और लो रेंज। हाई रेंज की बात करें तो नौ सौ अट्ठाईस रुपये तक के लेवल आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं, जो कि करंट लेवल से लगभग छत्तीस परसेंट की तेजी दिखा सकता है। इसी तरीके से अगर मीडियम रेंज की बात करते हैं तो बाईस परसेंट का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है, आठ सौ तीस रुपये तक ये स्टॉक जा सकता है। और अगर गिरावट की बात करते हैं तो छः सौ इकसठ रुपये के आसपास ये स्टॉक सपोर्ट लेता हुआ नजर आ सकता है। तो बड़ी हलचल देखने को मिलेगी, लेकिन लॉन्ग टर्म में तो तैयारी करके चलेगा ऊपर की और धीरे धीरे करके खरीदारी करनी है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है कि बल्क में माल खरीद लिया और स्टॉक के अंदर बैठ गए। दोस्तों, अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.